एक नवंबर को फार्म फिलिंग हो रही है तो कुछ टिफ्स जो इन्फॉमेशन जो आपको डाकुमेंट रिक्वाइड है वह हम पता करेंगे हाउ तो फिलिट एप्लिकेशन फार्म 2019 जो एंटी एक कंडेक्ट कर रहा है तो दोस्तों सबसे पहले आप सबको पता है नैशनल टेस्टिंग एजनसी कंडेक्ट कर रहा है एक्जाम तो 1 नौंबर 2018 को यानिके कल जो है वह वह इस्टार्ट हो जाएगी और इसकी लास्ट जो भी यहां पर पेमेंट करेंगे फी वह लास्ट थर्टी नौंबर तक कर सकते हैं तो आधार कार्ड तो जैसा कि आपको पता सुप्रीम कोड ने रिमूव कर दिया आधार कार्ड कोई नीट के यादर एक्जाम के लिए नहीं है लेकिन फिर भी इसके लिए क्या है कि आध अच मई को होगा हर बार संडे को होता है जैसे आपको पता है तो यह प्रिकल थोड़ इससे इन्फरमेशन जो है मैं आपको बता रहा हुँ अब टीप्स क्या रखने हैं कुछ ऐसे चीजें जो कैंडिडेट को ध्यान में रखनी है फार्म को फिल करते हुए क्योंकि बहुत बनी रहे कि तभी तो मुझ कुछ वहाँ पर ऐलर्टनस रहे कि तो अच्छे से क्या कर सकते हैं के उसको अच्हे से कर सते हैं अब देखिए आंलाइन फिल होगा इसमें कोई आफ लाइन मोड का सिस्टम तो होता नहीं हो मतलब वह और सबमिंटिंग का तो वह तो हमें पता ह online हो जाएगा अब देखो mobile नमर और email address जो आपकी पहले याद रखे आप कुछ ऐसे बचे जिब को email ID भी होती होते है ऐसे भी email ID तक वहां पर नहीं होते तो एक रिजिस्टर अच्छा सा मुबाल मतलब रिजिस्टर मुबाइल नमबर और email ID होनी चाहिए अब आदार कार तो नहीं है जरूरी लेकिन फिर भी अगर ID प्रूफ कुछ भी जो है वह आप दे सकते हैं कोई भी हो तो अगर आदार कार है तो बहुत अच्छी बात है अब application form के लिए और भी एक तो फोटू आपको चाहिए वहां पर आदार कार चाहिए मुबाइल नमबर email ID आपकी naming problem आप अच्छी से देखिए कोई mistake naming में नहीं होना चाहिए कि नाम में अच्छी से देखा जाता है spelling mistake यह वह father's name, mother's name जो भी है कहीं नहीं कहीं वह जो है information हो जाती है उसके बाद देखिए हम बात करेंगर तो आप नीट application form की fee कितनी है आप देखिए 1400 है जो वह general या OBC की category के students के लिए है तो 750 रुपीज है वह जो SCST है फिजिकल handicap category के candidates के लिए है यानि के 1400 जेनरल वह OBC के लिए और 750 SCST इनके लिए है यह आगी कौन सी application fee के बारे में है अब देखिए जो कुछ important dates है जो वह दिये हैं यहां पर बताता हूं मैं आपको यह आगी application form की date तो हमें पता है November 1 2018 last date is submit of need 2019 application form यह 30 November 2018 को है उसके बाद making payment of need application form जो है आपको पता ही होगा तो दोस्तों यह थी कुछ information जो आपको ध्यान पर नेमिंग में उसके बाद mobile number email ID बगारा सब आपके पास अच्छी से होने चाहिए ताके आप वहां पर कोई problem आपको face ना करनी पड़े तो hope मैं करता हूँ के दोस्तों यह information जो है यह वीडियो यह आपके बहुत ही काम आई होगी ज्यादा आपको जरूर से मदद मिली होगी अगर आपको पसंद आए तो मेरा चानल जरूर सबस्क्राइब करें अगर पसंद आए तो like a button जरूर दबाए तो thank you guys best of luck आपके लिए